तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का exam guruji के। आ जाइए सब लोग, जुड़ जाइए क्लास से। हमारी क्लास आज स्टार्ट हो गई है और न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जो हमारी यूनिट नंबर 8 है उसकी चर्चा हम करेंगे। इसके संपूर्ण सिलेबस को आप जब एक दृष्टिगत रखते हैं तो इसमें करंट अफेयर, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से रिलेटेड प्रश्नों को समाहित किया गया है, को भी इसी के साथ में जोड़ा गया है। तो आज क्लास में हमारे 100 प्रश्न हैं, इसमें हमने 50-50 का रेशो रखा है, ठीक है। तो इस खेल अफेयर की शुरू से लेकर के एंड तक क्लास जरूर देखिएगा। आप इवनिंग रजनी लोग, इवनिंग। आवाज प्रॉपर तरीके से। हेलो हेलो हेलो, चलिए अब आप तक आवाज़ आ रही होगी तो जल्दी से कमेंट करके बताइए आप तक आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही है।
हाँ जी, ओके, आ रही है आवाज? चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को टेस्ट सीरीज के बारे में और नोट्स के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देंगे। अभी तक आपके पास स्टडी मटेरियल नहीं है तो सौभाग्य से MPPSC ने भी डेट थोड़ी सी पोस्टपोन कर दी है, आपको टाइम मिल गया है। मटेरियल नहीं है तो 1299 में हिंदी मीडियम में और 1399 में इंग्लिश मीडियम के नोट्स आप exam guruji के एप्लीकेशन से ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं, घर बैठे मंगवा सकते हैं। या फिर रिवीजन करने के लिए एमसीक्यूज की कमी है तो आप 7500 एमसीक्यूज वाली टेस्ट सीरीज, एमपी की सबसे बड़ी टेस्ट सीरीज है, इसे 499 में ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। और किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो ये जो नंबर दिए गए हैं इन पर आप संपर्क करें। और आज की क्लास का हम पहला प्रश्न आपके सामने लेकर आए हैं। पहले प्रश्न का आंसर लगाइए, कालिदास सम्मान किस विभाग द्वारा दिया जाता है? देखिए, हमने जो रेशियो रखा है इसमें 50 क्वेश्चन, 45 से 50 क्वेश्चन आपके खेलकूद के हैं और बाकी के क्वेश्चन आपके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम जो कि करंट अफेयर से रिलेटेड है। तो करंट अफेयर के 50 क्वेश्चन है और 50 क्वेश्चन खेलकूद के। पहले हम खेलकूद के क्वेश्चनों को पढ़ेंगे और उसके बाद में हम करंट अफेयर के क्वेश्चन को बात करेंगे। तो जल्दी से वीडियो की लिंक को सभी दोस्तों तक शेयर कर दो। और कालिदास सम्मान किस विभाग द्वारा दिया जाता है, ध्यान रखिएगा, कालिदास सम्मान जो है ये किस विभाग के द्वारा दिया जाता है। यहाँ पे बात की गई मानव संसाधन विकास बिल्कुल नहीं दिया जाता है, खेल विभाग द्वारा नहीं दिया जाता है, संस्कृति विभाग भी अकेले नहीं देता है, ये मध्य प्रदेश शासन के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो इनमें से कोई नहीं आंसर आपका राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपसे, निम्न में से कौन से पुरस्कारों की स्थापना वर्ष 2005 में की गई थी? तो एक तो विष्णु वाकणकर पुरस्कार की स्थापना जो है 2005 में की गई थी। विष्णु वाकणकर कौन थे? पुरातत्वविद थे, ठीक है। और जो आपकी रायसेन में जो गुफाएं हैं उनकी खोजकर्ता भी यही थे। संत रविदास पुरस्कार की घोषणा भी इसी समय की गई थी। तो ये ए और बी जो है ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, लेकिन शरद जोशी सम्मान की स्थापना इस समय नहीं की गई थी, ये 2008 के लगभग की गई थी। अगला प्रश्न है, गोकुलोत्सव महाराज किस क्षेत्र से संबंधित हैं? आंसर लगाते जाइए आप लोग कमेंट करके। गोकुलोत्सव महाराज किस क्षेत्र से संबंधित हैं? शास्त्रीय नृत्य, रंगकर्म, हिंदुस्तानी संगीत या रूपंकर कला? तो ये आपके रंगकर्म से रिलेटेड हैं, याद रखिएगा, ये रंगकर्म से संबंधित हैं। गोकुलोत्सव महाराज का नाम आप लोगों ने सुना होगा, बहुत ही प्रसिद्ध जानी मानी विभूति हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, मध्य प्रदेश में विश्वामित्र पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है?
विश्वामित्र कौन थे? तो विश्वामित्र ने क्या किया था? प्रशिक्षण दिया था। तो ये पुरस्कार भी प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है, प्रशिक्षण के क्षेत्र में, ठीक है। तो खेल, साहित्य, सुगम संगीत या समाज का, तो जो खेलों का कोई भी क्रिकेट का कोच है तो उसको दिया जाता है, क्रिकेट से रिलेटेड प्रशिक्षण दे रहा है वो व्यक्ति तो ये कोच को दिया जाता है, तो खेलों के क्षेत्र में ये दिया जाता है। अगला प्रश्न है, नरेंद्र तिवारी स्मृति पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो नरेंद्र तिवारी स्मृति पुरस्कार जो है ये प्रसिद्ध पत्रकार थे नरेंद्र तिवारी जी, जिनकी स्मृति में नरेंद्र तिवारी स्मृति पुरस्कार दिया जाता है। नई दुनिया, दैनिक भास्कर जैसे बड़े बड़े समाचार पत्रों को ये दिया जा चुका है। अगला प्रश्न आपके सामने है, वर्ष 2014 में श्री रविशंकर प्रसाद को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया था? वर्ष 2014 में श्री रविशंकर प्रसाद को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया था? तो Skoch challenger award, Webb Ratan award, life time achievement award या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखना है, रविशंकर प्रसाद को जो अवार्ड दिया गया था वो दिया था वेब रतन अवार्ड। आप लोगों तक प्रॉपर आवाज आ रही है या नहीं आ रही ये हमें बताते रहना, गलती से कभी ऐसा ना हो कि आवाज आप तक प्रॉपर ना पहुंचे। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्न में से कौन सा पुरस्कार रूपंकर कलाओं के क्षेत्र में दिया जाता है? कौन सा पुरस्कार रूपंकर कलाओं के क्षेत्र में दिया जाता है? कालिदास सम्मान, लता मंगेशकर सम्मान, इकबाल सम्मान, किशोर कुमार सम्मान। तो किशोर कुमार सम्मान संगीत के क्षेत्र में, इकबाल सम्मान उर्दू साहित्य के क्षेत्र में, लता मंगेशकर सुगम संगीत के क्षेत्र में, लेकिन कालिदास सम्मान जो है ये आपका रूपंकर कलाओं के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए ये खेलों से रिलेटेड प्रश्न है, पुरस्कार वगैरह के प्रश्न है, इसी में हमने रखे हैं 40 के आसपास प्रश्न है। उसके बाद करंट अफेयर का पोर्शन स्टार्ट होगा, तो करंट अफेयर के भी क्वेश्चन मिलेंगे, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं के क्वेश्चन हैं इसमें। मध्य प्रदेश में गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार किससे संबंधित है? मध्य प्रदेश का जो गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार है, आप लोगों को पता होगा, गणेश शंकर विद्यार्थी जो उस समय के महान पत्रकार थे, जिनकी मृत्यु पर कहा था गांधी जी ने कि गणेश शंकर विद्यार्थी जैसे शहीद हो जाना चाहिए, किंतु हिंसा को अपनाना नहीं चाहिए। तो ये क्या थे, एक पत्रकार थे और इनकी हत्या कर दी गई थी भीड़ के द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न है, श्रीमती बत्तोबाई किस शिल्प से संबंधित हैं? तो बत्तोबाई का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा, ये जानी मानी ख्याति प्राप्त महिला हैं और ये गुड़िया शिल्प से संबंधित हैं, ठीक है। खेल खिलौने के जो गुड़िया शिल्प है ना, अलग अलग छीपा शिल्प चलता है, कहीं गुड़िया शिल्प, तो ये गुड़िया शिल्प से रिलेटेड हैं। गंधर्वपुरी संग्रहालय कहाँ स्थित है? गंधर्वपुरी संग्रहालय कहाँ स्थित है? यहाँ पे का लिखा हुआ है, उसका मतलब कहाँ स्थित है। तो गंधर्वपुरी किस स्थान पर है? प्राचीन समय का एक पुरातात्विक संग्रहालय जो जीर्ण क्षीर्ण अवस्था में मौजूद है, लेकिन आज भी देवास जिले के गंधर्वपुरी में मौजूद है।
अगला प्रश्न है, वह प्रथम विभूति कौन है जिसे देवी अहिल्या सम्मान से सम्मानित किया गया? वहां कौन होना चाहिए था, ये मिस्टेक हो गई है। वह प्रथम विभूति कौन है जिसे देवी अहिल्या सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो देवी अहिल्या सम्मान से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला हैं और वो महिला है तीजन बाई। याद रखिएगा, तीजन बाई छत्तीसगढ़ की ये प्रसिद्ध पंडवानी नृत्य जो किया जाता है छत्तीसगढ़ के लोगों के द्वारा, तो प्रसिद्ध नृत्यांगना है छत्तीसगढ़ की पंडवानी की, ठीक है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का कौन सा पुरस्कार अब केवल पुरुषों को ही दिया जाता है? कौन सा पुरस्कार अब केवल पुरुषों को दिया जाता है? तो कालिदास सम्मान, कबीर सम्मान, तुलसी सम्मान या शिखर सम्मान। तो इनमें से जो तुलसी सम्मान है वो अब केवल पुरुषों को ही दिया जाता है, ये याद रखना है, राइट। जिस प्रकार से इंदिरा गांधी जो सम्मान दिया जाता है वो महिलाओं को दिया जाता है, वैसे ही ये किनको दिया जाता है? ये पुरुषों को ही दिया जाता है। राष्ट्रीय तुलसी सम्मान कब स्थापित किया गया था? तो राष्ट्रीय तुलसी सम्मान जो है ये 1983 में स्थापित किया गया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? B number. आप लोगों के आंसर आते जाएं, वीडियो की लिंक को शेयर करते जाएं। तुलसी सम्मान कभी 1983, बिल्कुल करेक्ट। मध्य प्रदेश का तानसेन सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? मध्य प्रदेश का जो तानसेन सम्मान है संगीत के क्षेत्र में, अभिनय के क्षेत्र में, लेखन के क्षेत्र में, आप लोगों को पता है संगीत सम्राट के रूप में उन्हें जाना जाता है, लेकिन संगीत का जनक जो है वो सामवेद को कहा जाता है। दोनों में डिफरेंस है, संगीत का जनक सामवेद, संगीत सम्राट तानसेन। तो संगीत के क्षेत्र में ये पुरस्कार भी दिया जाता है। चक्रधर फेलोशिप मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किस क्षेत्र में प्रदान की जाती है? तो महाराजा चक्रधर का नाम आपने सुना होगा, तबला के प्रसिद्ध वादक थे, तबला वादक थे ये। और ये जो चक्रधर फेलोशिप है ये दी जाती है शास्त्रीय संगीत, शास्त्रीय नृत्य वगैरह में, ठीक है। तो यहां पर ऑप्शन नहीं है, शास्त्रीय संगीत का है, लेकिन शास्त्रीय संगीत नहीं है, तो ऑप्शन हमारा होगा लोक कलाओं के क्षेत्र में। शास्त्रीय संगीत या शास्त्रीय नृत्य आपको पहला ऑप्शन लगाना है, दूसरा लगाना है लोक कलाओं के क्षेत्र में, ठीक है। तो ए नंबर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश में खेल महोत्सव का आयोजन कब प्रारंभ किया गया था? तो मध्य प्रदेश में वर्ष 1975 से लगातार खेल महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। नेक्स्ट प्रश्न है, देश का पहला कौन सा राज्य है जहां विद्यालयों में खेल हेतु एक पीरियड अनिवार्य कर दिया गया है?
तो कौन सा राज्य है जहां खेल के लिए एक अलग से पीरियड लगता है, स्पोर्ट्स का पीरियड लगता है, और ये ऐसा करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है। याद रखिएगा, एक खेल का पीरियड अलग से लगता है स्कूली कक्षा में, ठीक है। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम कहां पर अवस्थित है? मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम, इंडोर समझते हैं जो बिल्कुल बंद रहता है, जिसमें धूप नहीं आ सकती, बरसात नहीं हो सकती, हवा नहीं आ सकती। इंडोर स्टेडियम जो है टेनिस वगैरह खेला जाता है, ये इंदौर में सबसे बड़ा है मध्य प्रदेश का इंडोर स्टेडियम। नेक्स्ट प्रश्न है, एनसीसी का राज्य स्तरीय मुख्यालय कहां पर है? नेशनल कैडेट कोर का जो मुख्यालय है वो कहां पर है, यहां पर बात पूछी गई है, तो वो भोपाल में मौजूद है मध्य प्रदेश का। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में सबसे पुराना क्लब किसे माना जाता है? क्लब जो कि आप लोगों ने सुना होगा, जैसे क्रिकेट संघ की स्थापना कब हुई मध्य प्रदेश में, इंदौर में होलकर क्रिकेट संघ की स्थापना 1941 में हुई। उसके पहले 1890 में पारसी क्रिकेट क्लब बना था, जो कि क्रिकेट का सबसे पुराना क्लब जो है कहलाता है, ठीक है, 1890 में। निम्न में से किस क्रिकेटर एवं भारतीय टीम के कप्तान का संबंध मध्य प्रदेश से है? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के महान और भारत के महान क्रिकेटर का, जिन्हें the wall या जिन्हें क्या कहा जाता है, वॉल कहा जाता है। वॉल मतलब दीवार कहा जाता है, क्रिकेट के लिए दीवार जैसे खड़े हो जाते हैं, टेस्ट क्रिकेट की दीवार कहा जाता है राहुल द्रविड़ को। और अगला प्रश्न है, एस्ट्रोटर्फ कृत्रिम घास युक्त मध्य प्रदेश का एकमात्र स्टेडियम ऐशबाग कहाँ है? ऐशबाग ना लगा होता तो शायद आप लोग कंफ्यूज हो जाते, लेकिन ऐशबाग स्टेडियम तो आप लोगों को स्पष्ट तौर पर पता है कि ऐशबाग स्टेडियम भोपाल में है। लेकिन इतना याद रखना कि ये एस्ट्रोटर्फ एक कृत्रिम घास होती है, कृत्रिम घास है, आर्टिफिशियल है, वो वैसी घास नहीं है, प्राकृतिक नहीं है, नेचुरल नहीं है, कृत्रिम रूप से जो घास है उससे बनाया हुआ स्टेडियम है। और ऐसा स्टेडियम मध्य प्रदेश का अकेला ऐशबाग है जो कि भोपाल में मौजूद है। निम्न में से कौन सा खिलाड़ी the great wall of China कहलाता है? ध्यान रखना, राहुल द्रविड़ को ग्रेट वॉल कहा जाता है या the great wall कहा जाता है, लेकिन the great wall of China Rahul Dravid को नहीं कहा जाता है, ये कहा जाता है जाल गोदरेज को, ठीक है। तो ऑप्शन हमारा ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, ये आर्टिफिशियल है चौबे जी, बिल्कुल ऐसे ही आंसर देते चलिए आप लोग। निम्न में से कौन सा खिलाड़ी बिल्कुल करेक्ट हो गया? शंकर लक्ष्मण। शंकर लक्ष्मण जिन्हें गोली कहा जाता है, शंकर लक्ष्मण का उपनाम क्या है? गोली। और ये हॉकी के बहुत ही प्रसिद्ध खिलाड़ी थे और ये गोली की तरह चलते थे, इसलिए इनका उपनाम गोली पड़ गया। निम्न में से किस स्थान पर राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्थान पटियाला के सहयोग से क्षेत्रीय खेल प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया गया है?
ठीक है, एक क्षेत्रीय खेल प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो sport authority of India Madhya Pradesh में भोपाल में है, जिसे साई बोलते हैं। साई का मुख्यालय कहाँ है? भोपाल में है। ठीक है, अब वो स्थान का नाम भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि भोपाल में किस स्थान पर है। बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है। तो ये आपका कहाँ है? भोपाल में। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस नगर में देश के प्रथम सेलिंग स्कूल की स्थापना की गई थी? तो सेलिंग स्कूल की स्थापना जो है ये भारत की नौसेना के सहयोग से मध्य प्रदेश में देश का पहला सेलिंग स्कूल स्थापित हुआ था। उसके पहले मध्य प्रदेश के दो प्रमुख खिलाड़ियों को सेलिंग के क्षेत्र में अवार्ड मिल चुके थे, इसलिए मध्य प्रदेश सरकार ने यहाँ पे क्या किया है, मध्य प्रदेश सरकार ने भोपाल की बड़ी झील में सेलिंग स्कूल की स्थापना की है, जो कि देश का पहला है। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश सरकार ने निम्नलिखित में से किस खेल को राज्य खेल का दर्जा जो है प्रदान किया है? यहाँ पे दो बार टाइप हो गया है कि किस खेल को राज्य खेल का दर्जा प्राप्त है, तो आप लोगों को पता है कि मध्य प्रदेश का जो मलखंब है इसे राज्य खेल का दर्जा जो है दिया गया था। उज्जैन में प्रमुखता से ये खेल खेला जाता है। अगला प्रश्न है, विपिन मैथ्यू किस खेल विद्या से संबंधित हैं? ये देखिए लगातार प्रश्न आपके किससे रिलेटेड चल रहे हैं, तो ये प्रश्न आपके खेलों से रिलेटेड चल रहे हैं। उसके बाद करंट अफेयर्स के प्रश्न जो है स्टार्ट करेंगे। तो ये विपिन मैथ्यू किस खेल से संबंधित हैं? तो विपिन मैथ्यू एथलेटिक्स हैं, मध्य प्रदेश के प्रमुख एथलीट हैं। ठीक है, एथलीट समझते हैं दौड़ लगाने वाले। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने खेल प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष की थी? खेल प्राधिकरण वो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जो स्थापना है ये 1984 में की गई थी। जनवरी 1984 में साई की स्थापना की गई थी। कहां पर? तो भोपाल में की गई थी। 30 नंबर का प्रश्न आपके सामने है, मध्य प्रदेश में खेल महोत्सव का आयोजन कब प्रारंभ किया गया? मध्य प्रदेश में खेल महोत्सव कब से, रिपीट हो गया क्वेश्चन, ये 1975 से मध्य प्रदेश में खेल महोत्सव मनाया जा रहा है। अगला प्रश्न है, आपने एक ही मैच में, अपने एक ही मैच में सर्वाधिक विकेट लेने वाले विश्व के दूसरे खिलाड़ी कौन हैं? तो मध्य प्रदेश के इतने महान खिलाड़ी हैं कि जो अपना पहला मैच खेल रहे थे, टेस्ट मैच खेल रहे थे, इन्होंने वेस्टइंडीज के खिलाफ 5 दिनों तक जो टेस्ट का मुकाबला चला उसमें प्रथम पारी में इन्होंने 8 विकेट लिए और दूसरी पारी में 8 विकेट चटकाए। कुल 16 विकेट चटकाने वाले अपने पदार्पण मैच में नरेंद्र हिरवानी ये क्या थे, सबसे पहले विश्व के दूसरे प्रमुख खिलाड़ी हैं। मध्य प्रदेश में रूप सिंह स्टेडियम कहां पर स्थित है? मध्य प्रदेश में रूप सिंह स्टेडियम, याद रखना नरेंद्र हिरवानी से रिलेटेड सबसे एक ही मैच में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले में ये दूसरे हैं, लेकिन अपने पदार्पण मैच में या पहले मैच में विकेट लेने वाले खिलाड़ियों में ये सबसे टॉप नंबर पर मौजूद हैं।
मध्य प्रदेश के रूप सिंह स्टेडियम कहां पर स्थित है? तो रूप सिंह मेजर ध्यानचंद जो थे, हॉकी के जादूगर कहा जाता है, उनके छोटे भाई थे और वो भी हॉकी के खिलाड़ी थे, लखनऊ के थे। उनके नाम पर मध्य प्रदेश के ग्वालियर में रूप सिंह स्टेडियम की स्थापना की गई है। लेकिन वो स्टेडियम जो है वो हॉकी का स्टेडियम नहीं है, वो क्रिकेट का स्टेडियम है। आप लोगों को पता होगा वहां पे सचिन तेंदुलकर का क्या विश्व रिकॉर्ड है। और राज्य में महिला हॉकी एकेडमी की स्थापना कब की गई थी? देखिए, राज्य में हॉकी एकेडमी पूछा जाए तो बैडमिंटन एसोसिएशन और हॉकी एकेडमी जबलपुर में है, लेकिन महिला हॉकी एकेडमी जो है ये आपकी कहाँ पे है? ये भोपाल में है, 2006 में स्थापित की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश में ऐशबाग स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश का जो ऐशबाग स्टेडियम है ये कहाँ है? देखिए, ये प्रश्न भी रिपीट हो गया है। ऐशबाग स्टेडियम की जगह आप लोग चाहें तो कमेंट करके बताइए कि मध्य प्रदेश का ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम कहाँ है या फिर रविशंकर शुक्ल स्टेडियम कहाँ है। इन प्रश्नों के आंसर आप लोग दे सकते हैं। ऐशबाग तो आप लोगों का भोपाल में मौजूद है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस शहर को खेल राजधानी होने का गौरव प्राप्त है? मध्य प्रदेश के किस शहर को खेल राजधानी कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी, कपड़ा राजधानी और खेल राजधानी जो है या मिनी मुंबई जो है इंदौर को कहा जाता है। तो आंसर ए हो जाएगा। और नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश की भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान रही वह खिलाड़ी जिसे अर्जुन अवार्ड व विक्रम अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है, तो वो कौन है जिन्हें दोनों ही अवार्डों से, कौन कौन सा? तो ये एक तो अर्जुन अवार्ड, अर्जुन अवार्ड जो है खेलों का बहुत ही महत्वपूर्ण अवार्ड है, और दूसरा उन्हें दिया गया है विक्रम अवार्ड, ठीक है, ये दोनों ही अवार्ड उन्हें मिल चुके हैं। वो है क्रिकेट खिलाड़ी मध्य प्रदेश की संध्या अग्रवाल, ठीक है, इनको ये दोनों ही अवार्ड जो है दिए जा चुके हैं। तो आंसर आप लोग लगाते जाइए, वीडियो की लिंक को शेयर करते जाइए। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का वह खिलाड़ी जो बाद में पाकिस्तान हॉकी टीम का खिलाड़ी बन गया। पहले मध्य प्रदेश हॉकी टीम का खिलाड़ी था, लेकिन विभाजन के पहले था मध्य प्रदेश का, लेकिन विभाजन हुआ तो वो पाकिस्तान चला गया और वहां का क्या बन गया, एक हॉकी खिलाड़ी बन गया, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा है जा, अनवर अहमद खान, बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पे अहमद अनवर खान या तनवीर अहमद अनवर खान इनका नाम है। ये मध्य प्रदेश के हॉकी खिलाड़ी थे, बाद में पाकिस्तान के हॉकी खिलाड़ी बन गए थे। मध्य प्रदेश में क्रिकेट संघ का मुख्यालय कहां पर है? तो मध्य प्रदेश क्रिकेट संघ का मुख्यालय जो है इंदौर में है। पहले देखिए पारसी क्रिकेट क्लब 1890 में बना, होलकर क्रिकेट क्लब 1941 में बना और तभी से लेकर के यहाँ पे क्रिकेट संघ का मुख्यालय मौजूद है। कर्नल सीके नायडू के नेतृत्व में होलकर क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? कर्नल सीके नायडू के नेतृत्व में होलकर एसोसिएशन की स्थापना किसने की? महाराजा भीमराव होलकर ने, ठीक है, किसने की थी? तो भीमराव होलकर के द्वारा ये स्थापना की गई थी 1941 में।
अगला प्रश्न है, सोनल सिसोदिया किस खेल से संबंधित हैं? सोनल सिसोदिया का नाम तैराकी से जुड़ा हुआ है, बहुत ही प्रसिद्ध महिला हैं और सोनल सिसोदिया तैराकी से जुड़े हुए हैं, ठीक है। संध्या अग्रवाल किस खेल से संबंधित है? रिपीटेड क्वेश्चन हो गया है, ये भी रिपीट हो गया, वैसे डायरेक्ट क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ है। संध्या अग्रवाल मैं बता चुका हूं क्रिकेट की बहुत ही प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, मध्य प्रदेश क्रिकेट की कप्तान भी रह चुकी हैं। मध्य प्रदेश सरकार मलखंब के क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार प्रदान करती है? मलखंब के क्षेत्र में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा बहुत ही प्रसिद्ध पुरस्कार दिया जाता है, कौन सा? तो इसमें से कौन से जोशी के नाम से दिया जाता है ये आपको पता है। इसमें से प्रभास जोशी के नाम से मलखंब के क्षेत्र में जो है पुरस्कार दिया जाता है। देश का पहला आदिवासी खेल विद्यालय किस स्थान पर खोला गया था? देश का आदिवासी विश्वविद्यालय की बात की जा रही, आदिवासी खेल विद्यालय की बात की जा रही है, आदिवासी शोध संचार केंद्र की या शोध विश्वविद्यालय की बात की जाए तो वो आपका अमरकंटक में खोला गया था, ठीक है। लेकिन ये आदिवासी खेल विद्यालय अलीराजपुर में खोला गया था, पहले झाबुआ में खोला गया था, लेकिन अब वो क्षेत्र जो है अलीराजपुर में आता है। मध्य प्रदेश में प्रथम आवासीय खेलकूद विश्वविद्यालय विद्यालय की स्थापना, सॉरी विश्वविद्यालय नहीं है, विद्यालय है, आवासीय खेल विद्यालय की स्थापना, जहां पे हॉस्टल भी है और खेल विद्यालय भी है, वो है आपका सीहोर। आप लोगों को कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है, खेल विद्यालय अलीराजपुर और आवासीय खेल विद्यालय सीहोर। भारतीय खिलाड़ी का नाम बताइए जिन्होंने विदेशी धरती पर सबसे पहले शतक जमाया था। भारत के प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी थे मुश्ताक अली, इन्होंने सबसे पहला शतक जमाया था, ये याद रखना है आपको। और प्रधानमंत्री, यहां से देखिए 45 क्वेश्चन आपके खेलकूद के हो गए, आगे आपकी उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से रिलेटेड प्रश्न भी हैं, कुछ करंट अफेयर से रिलेटेड प्रश्न भी हैं और कुछ 2, 4, 5 प्रश्न और खेलकूद से रिलेटेड हो सकते हैं। देखिए, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत सबसे ज्यादा सड़कें किस राज्य में बनाई गई हैं? ये करंट का क्वेश्चन है। और सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री सड़क योजना जो है 500 की आबादी से बनती है, अटल बिहारी सरकार की योजना थी। SC ST या दुर्गम इलाकों में रहने वाली 250 की आबादी को भी इस योजना से जोड़ा जाता है। तो सबसे ज्यादा सड़कें जो हैं जम्मू कश्मीर में बनाई गई हैं। अगला प्रश्न है, भारत के किस देश की कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक 5 के मानव परीक्षण को अनुमति दी है? किसने दी थी भाई स्पुतनिक 5 के मानव परीक्षण को अनुमति? तो ये दी थी ब्रिटेन, रूस के द्वारा। सॉरी, स्पुतनिक किसका वो था, जो है यान था, अंतरिक्ष यान था, तो वो किसका था? रूस का था, पूर्व सोवियत संघ का था, तो उसी के द्वारा ये जो है वैक्सीन का निर्माण किया गया था। हाल ही में जारी नवीनतम रैंकिंग में दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? सबसे ज्यादा शक्तिशाली जो पासपोर्ट है वो किस देश का है? तो सबसे ज्यादा शक्तिशाली पासपोर्ट न्यूजीलैंड का है, ठीक है। अगला प्रश्न है, एयरटेल ने किस शहर में भारत के पहले 5G ready network की घोषणा की है?
जो एयरटेल कंपनी है, एयरटेल कंपनी ने भारत में पहले 5G ready network की घोषणा कर दी है। कहां पर? तो हैदराबाद, इंदौर, अहमदाबाद या बेंगलुरु, तो ये हैदराबाद में की गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक में किस स्थान पर है? आंसर लगाते जाइए आप लोग और आवाज ना आए। देखिए करंट का क्वेश्चन है, जापान नहीं है उसमें, जापान नहीं, उसका आंसर क्या हो जाएगा? न्यूजीलैंड होगा। और अगला प्रश्न है, यदि आपको इन प्रश्नों से रिलेटेड कोई भी डाउट बनता है तो आप लोग जब ये हमारा लेक्चर जो है अपलोड हो जाता है तो उसके बाद में आप कमेंट करेंगे तो हम आपके कमेंट का संतोषजनक उत्तर आपको उपलब्ध कराएंगे, सही उत्तर जो है वो आपको उपलब्ध कराएंगे यदि कोई कभी मिस्टेक से कोई गलत क्वेश्चन निकल जाता है तो। भारत एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक में किस स्थान पर है? ये 10वें स्थान पर है। ठीक है, भारत एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक में 10वें स्थान पर आता है। नेक्स्ट प्रश्न है, 2021 को भारत और किस देश ने पर्यावरण वर्ष के रूप में लॉन्च किया था? 2021 को भारत और किस देश ने पर्यावरण वर्ष के रूप में लॉन्च किया था? फ्रांस के साथ भारत ने 2021 पर्यावरण वर्ष के रूप में लॉन्च किया है। विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस मनाया जाता है जिस दिन शहीद दिवस मनाया जाता है। आपको हिंट दे दी है, शहीद दिवस मनाया जाता है। गांधी जी की हत्या कर दी गई थी किस दिन? तो 30 जनवरी 1948 को, उसी दिन शहीद दिवस मनाया जाता है, उसी दिन कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस भी मनाया जाता है। हाल ही में किस अभिनेता ने आत्महत्या कर ली है? ये जो है न्यूज बहुत ही तूल पकड़ा हुआ मामला है, तो ये बच्चे बच्चे को पता होगा कि सुशांत सिंह राजपूत की जो है आत्महत्या पूरे उसमें रही है, मीडिया में रही है, और संदिग्ध परिस्थितियों में हत्या को कई लोगों ने, संदिग्ध परिस्थितियों में इनकी द्वारा जो आत्महत्या की गई है उसे कई लोगों ने क्या बोला है कि ये संदिग्ध जताया है या जो भी है ये जताया है कि ये क्या है, हत्या की गई है, कुछ भी हो सकता है। हाल ही में किस अभिनेता ने आत्महत्या की? तो ये सुशांत सिंह राजपूत हैं, सभी को पता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा अरब देश पहली बार अपना मंगल मिशन लॉन्च करेगा? कौन सा देश है जो पहली बार, पैसे की उसके पास कोई कमी नहीं है लेकिन मंगल ग्रह पर जाने के लिए वो पहली बार प्रयास करने वाला है, वो इसमें से कौन सा है? तो वो है आपका यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। ऑप्शन नंबर होगा ए, सऊदी अरब नहीं है, संयुक्त अरब अमीरात यूएई। अगला प्रश्न है, भारतीय सेना द्वारा कारगिल युद्ध में किस महत्वपूर्ण चौकी पर पुनः कब्जा कर लिया गया था? कारगिल युद्ध जो कि लगभग 60 दिन तक चला था, 26 जुलाई को विजय दिवस मनाया जाता है क्योंकि भारत सरकार ने इससे जीतने के लिए अभियान जो चलाया था, ऑपरेशन विजय चलाया था। ठीक है, तो आप लोग कमेंट करके ये बताइए कि नौसेना ने उस समय जो चलाया था ऑपरेशन वो किस नाम से चलाया था। ठीक है, तो ये टाइगर हिल जो एक चोटी थी उस पर फिर से कब्जा कर लिया था, आंसर हो गया हमारा टाइगर हिल। कारगिल युद्ध को पाकिस्तानी सेना द्वारा क्या कोड नाम दिया गया था? जब पाकिस्तानी सेना जो है धीरे धीरे घुसपैठ कर रही थी, जिसकी जानकारी चरवाहों ने उन्हें घुसते हुए देख लिया था और भारतीय सेना को बता दिया था कि पाकिस्तान की सेना अपने यहाँ घुस रही है, तो उस घुसपैठ को पाकिस्तान ने जो नाम दिया था वो कौन सा नाम दिया था? बद्र, ऑपरेशन बद्र नाम दिया था। ए नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पतंजलि किसके संग्रहकर्ता के रूप में प्रसिद्ध हैं? योग सूत्र, पंचतंत्र, ब्रह्मसूत्र या आयुर्वेद? तो पतंजलि जो कि आपके पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे, उनके लिए इन्होंने यज्ञ भी करवाए थे और पतंजलि को योग सूत्र का संकलनकर्ता जो है माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, श्रीमद् भागवत की रचना किसने की थी? यहाँ पर भी भागवत जो है वो कट गया है, नहीं पता। श्रीमद् भागवत वहां पे कंप्लीटली देख सकते हैं आप, who composed Shrimad Bhagavat, किसने की थी श्रीमद् भागवत की रचना? तो ये की थी महर्षि वेदव्यास जी ने। ये कहा जाता है कि महर्षि वेदव्यास जी बोल रहे थे और श्री गणेश जी लिख रहे थे और पूरी भागवत लिख दी, लेकिन गणेश जी ने एक बार भी कहीं कुछ टोका नहीं, कुछ भी बोला नहीं। तो उनके जैसा श्रोता जो कि बिना बोले पूरी किताब लिख दे, कि पूरा ग्रंथ लिख दे इतना बड़ा, तो ऐसा ही बहुत बड़ी चीज़ है। वेदव्यास जी का नाम याद रखिएगा। प्रसिद्ध ग्रंथ लीलावती किस विषय से संबंधित है? तो प्रसिद्ध ग्रंथ जो लीलावती है लगभग 1150 ईस्वी में लिखी गई बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक है और ये भास्कर द्वितीय के द्वारा लिखी गई थी। इनकी बेटी का नाम लीलावती था, तो उनने अपनी बेटी के नाम पर इस पुस्तक का नाम लीलावती रख दिया और ये गणित की बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक थी। नेक्स्ट प्रश्न है, बाबरनामा मूल रूप में लिखा गया है, किस भाषा में लिखा गया है बाबरनामा? तो बाबर जो है ये तुर्की था, ठीक है। बाबर कहाँ का था? तुर्क था, तुर्की बोलता था, तुर्क का। तो इसने भी अपना जो जीवन गाथा है या अपनी आत्मकथा है वो बाबरनामा के रूप में संकलित की है, लिखी है, इसे तुर्की में लिखा था। प्रसिद्ध उपन्यास चरित्रहीन के उपन्यासकार कौन है? इसमें साहित्य से रिलेटेड प्रश्नों को भी समाहित किया गया है। प्रसिद्ध उपन्यास चरित्रहीन के उपन्यासकार कौन है? तो चरित्रहीन जो उपन्यास है, प्रसिद्ध उपन्यास है शरतचंद्र चट्टोपाध्याय का। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्रीय प्लास्टिक इंजीनियरिंग एवं प्रौद्योगिकी संस्थान सीपेट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? ठीक है, केंद्रीय पेट्रो रसायन प्रौद्योगिकी संस्थान, केंद्रीय प्लास्टो इंजीनियरिंग, केंद्रीय इंजीनियरिंग या केंद्रीय पेट्रो रसायन इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी संस्थान। तो डी नंबर बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, पेट्रो रसायन इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी संस्थान इसका जो है नाम कर दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व भूख दिवस कब मनाया जाता है? विश्व भूख दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 28 मई को, 29 मई नहीं है, सॉरी 28 मई को विश्व भूख दिवस। याद रखिएगा कि जो हंगरी डे है ये 28 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, सनराइज फूड्स के अधिग्रहण की घोषणा किस कंपनी ने की है? तो ये आईटीसी जो कंपनी है उसके द्वारा सनराइज फूड्स के अधिग्रहण की घोषणा की गई है, उसको खरीद लिया है, अधिग्रहण कर लिया है। ठीक है, सनराइज फूड जो हुआ करता था उसको आईटीसी ने खरीद लिया है। भारतीय जीवन बीमा निगम जो है एलआईसी ने किस संशोधित योजना को लॉन्च किया है? तो इन्होंने प्रधानमंत्री जागृति योजना, प्रधानमंत्री स्वावलंबन योजना, सुकन्या योजना या प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। तो प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को एलआईसी ने संशोधित करके लॉन्च किया है। UNICEF photo of the year पुरस्कार किस भारतीय ने जीता है? तो जो झारिया की प्रसिद्ध, झारखंड में जो झारिया है, झारिया की जो कोयला की प्रसिद्ध खदानें हैं वहां का एक प्रसिद्ध चित्र लिया गया था, जिस चित्र को UNICEF photo of the year में सेकंड प्राइज दिया गया है। और ये किसका है? तो ये है आपका सुप्रतिम भट्टाचार्य जी का। सी नंबर पे ऑप्शन आपको करेक्ट मिल गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, सभी वाहनों के लिए फास्टैग कब से अनिवार्य कर दिया गया है? फास्टैग आप लोग समझते हैं, टोल टैक्स पर आपको गाड़ी रोकने की जरूरत नहीं है, पर्ची कटवाने की जरूरत नहीं है, आपकी गाड़ी के आगे लोगो रहेगा और वहां से फास्टैग को क्या कर लिया जाएगा कि स्कैन कर लिया जाएगा और सीधे ही वो सेंसर के द्वारा आपको बैरियर खोल दिया जाएगा और आप सीधे डायरेक्ट निकल सकते हैं। कितना फायदेमंद होगा भारत में, इतने टोल टैक्सों पर कितनी गाड़ियां लाइन लगा के अपना डीजल बर्बाद करती हैं, पेट्रोल बर्बाद करती हैं, उतना डीजल पेट्रोल ही बचेगा तो इकोनॉमी में थोड़ा सा उछाल तो आएगा ही। तो ये आपका 1 जनवरी 2021 से बिल्कुल अनिवार्य कर दिया गया है। हाल ही में किस देश में कोरोना वायरस का नया रूप या स्ट्रेन मिला है? तो कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन मिला है ब्रिटेन में। शुरुआत हुई थी इसके, फैला था सबसे पहले चीन से और आपका नया स्ट्रेन जो है ब्रिटेन से निकल करके आ रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश ने प्रतिष्ठित लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो अमेरिका के प्रसिद्ध पुरस्कार है जो मेरिट ऑफ पुरस्कार से सम्मानित किया है, तो ये नरेंद्र मोदी को अमेरिका के द्वारा दिया गया है। किस एयरबेस पर राफेल लड़ाकू विमानों की लैंडिंग कराई गई है? किस एयरबेस पर राफेल जो है फ्रांस से आए थे अभी, तो उन लड़ाकू विमानों की लैंडिंग कहाँ कराई गई है, किस एयरबेस पर तो कराई गई थी? तो ये आप लोगों को पता है कि वहां से चल के अंबाला एयरबेस पर उतारे गए थे। Right, A number correct answer. आप लोगों को प्रॉपर आवाज आ रही है, आंसर देते चलिए और आगे बढ़ते जाइए। मैं आप लोगों से बात करूंगा, आपने कितना स्कोर किया है ये भी हम आपसे बात करेंगे। नई शिक्षा नीति में मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? नई शिक्षा नीति जो है इसमें मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम जो है मानव विकास व शिक्षा मंत्रालय के रूप में कर दिया गया है। सॉरी, मानव विकास बिल्कुल हटा दिया, केवल शिक्षा मंत्रालय जो है इसका नाम किया गया है। ठीक है, किस महापुरुष की जयंती राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाई जाती है? 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद जी की जो जयंती होती है उसे राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं आप सब लोग, हम सब लोग। कन्या भ्रूण हत्या जैसी सामाजिक कुरीतियों के बारे में लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? कन्या भ्रूण हत्या जो कि कन्याओं को भ्रूण में ही ना मारें, इसके लिए जन जागृति फैलाने के लिए राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। किस तारीख को मनाया गया है हाल ही में? तो ये 24 जनवरी को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ये तो सभी लोगों को पता होगा कि 16 सितंबर को क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था, ठीक है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, क्योटो प्रोटोकॉल, ये मैं आपको पर्यावरण में सारी चीज़ें पढ़ा चुका हूँ। तो जो 1987 का ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था, ठीक है, कनाडा के मॉन्ट्रियल नामक स्थान पर, वो ओजोन परत के संरक्षण के लिए किया गया था, इसलिए उसी दिन ओजोन संरक्षण दिवस मनाया जाता है, उसी दिन से, ठीक है। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय अवकाश नहीं है? 2 अक्टूबर गांधी जयंती राष्ट्रीय अवकाश है, 26 जनवरी ये भी राष्ट्रीय अवकाश है, 15 अगस्त ये भी राष्ट्रीय अवकाश है, 25 जनवरी मतदाता दिवस मनाते हैं, कोई राष्ट्रीय अवकाश नहीं है। नेक्स्ट है, सीबी रमन के द्वारा किए गए प्रभाव खोज के दिन विकास दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? सीबी रमन के द्वारा जो रमन प्रभाव की खोज की गई थी उस दिवस को हम याद के तौर पर किस दिन मनाते हैं? 27 फरवरी, 28 फरवरी, 28 मार्च या फिर 28 अप्रैल। तो ये हम 28 फरवरी को मनाते हैं, 28 फरवरी को विज्ञान दिवस, ठीक है ना, तो याद रखिएगा, ठीक है। विधान चंद्र राय की याद में क्या मनाया जाता है ये भी आप कमेंट करके हमें बताइए। न्याय दर्शन का संस्थापक किसे माना जाता है? तो जो कपिल हैं, कपिल को सांख्य दर्शन का जनक माना जाता है और न्याय दर्शन का जनक माना जाता है महर्षि गौतम को, ठीक है। गौतम जी न्याय करते थे और कपिल जी शंख बजाते थे, इस टाइप से आप इनको याद रखें। समाजवाद के प्रवर्तक किसे कहा जाता है? समाजवाद का प्रवर्तक कौन है? जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, आचार्य नरेंद्र देव या इनमें से कोई नहीं। समाजवाद का प्रवर्तक कौन है? तो समाजवाद का प्रवर्तक आचार्य नरेंद्र देव को कहा जाता है। समाजवाद का प्रवर्तक। विश्व भारती की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी, ये आप लोग कई बार पढ़ चुके हैं। शांति निकेतन की स्थापना भी रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, विश्व भारती और शांति निकेतन दोनों की स्थापना पश्चिम बंगाल में रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा की गई थी। रेड गार्ड्स की स्थापना किसने की थी? रेड गार्ड्स की स्थापना किसने की थी? तो देखिए हेनरी ड्यूरेंट मत लगाना, क्योंकि इन्होंने क्या किया था, तो इन्होंने स्काउट उसकी स्थापना की थी, मुझे नाम क्लिक नहीं हो रहा है, इन्होंने 8 मई को जो स्थापना की थी, आप लोग चाहें तो कमेंट करके बता सकते हैं। हेनरी ड्यूरेंट, जिनकी संस्था को 3 बार जो है नोबेल पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। ठीक है, तो इन्होंने किसकी स्थापना की थी? 1867 में, 8 मई 1867 को हेनरी ड्यूरेंट ने रेड क्रॉस की स्थापना की थी, लेकिन रेड गार्ड्स की स्थापना जो है ये गैरीबाल्डी के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, जयलक्ष्मी रामानुज कप किस खेल के लिए दिया जाता है? जयलक्ष्मी कप और रामानुज कप जो है ये किस खेल के लिए दिया जाता है? टेबल टेनिस में जयलक्ष्मी कप और रामानुज कप दोनों ही कप जो है खेले जाते हैं। दौड़ कूद का बादशाह कौन है? तो दौड़ कूद का बादशाह किसे कहा जाता है? इंग्लैंड निवासी जेसी ओवेंस को दौड़ और कूद का बादशाह कहा जाता है। मात्र 17 प्रश्नों का सफर यहाँ से जारी है। हम 10 से 15 मिनट में क्लास को खत्म करेंगे, तो बने रहिए क्लास के एंड तक। और अगला प्रश्न है, कौन सा पोलो से संबंधित नहीं है? कौन सा? राधा मोहन कप पोलो में खेला जाता है, एजार कप पोलो का है, पृथ्वीपाल सिंह पोलो का है, चाइना कप जो है पोलो का नहीं है। ठीक है, तो आंसर हो गया डी। भारतीय इतिहास के नृप निर्माता किसे कहा जाता है? जो किसी को भी राजा बना सकते थे, इतनी हैसियत उस समय किसमें थी? तो सैयद बंधुओं को भारतीय इतिहास का नृप निर्माता कहा जाता है। और आप लोगों को ये भी मैं बता चुका हूं कि सैयद वंश के अंतिम राजा ने अपना पद त्याग करके लोधी वंश को क्या दिया था? राजा बना भी दिया था। ठीक है, तो सैयद बंधु। भारत का शेक्सपियर निम्न में से किस व्यक्ति को कहा जाता है? देखिए, इसी सिलेबस में आपके भारत के प्रमुख व्यक्तित्व को भी शामिल किया गया है, इसलिए हमने इन प्रश्नों को इसमें रखा है कि भारत के प्रमुख व्यक्तित्व, भारत के प्रमुख पुरस्कार, सम्मान, सारी चीजें जो है, खेलकूद, समसामयिक घटनाएं, इन सभी को इसी यूनिट में जो है शामिल किया गया। तो भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? महाकवि कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। फ्यूहरर निम्न में से किस व्यक्ति को कहा जाता है? तो फ्यूहरर कहा जाता है किस व्यक्ति को? फ्यूहरर किस व्यक्ति का नाम था? विश्व के एक बड़े तानाशाह का नाम था, जिसने 1945 द्वितीय विश्व युद्ध हारने के बाद अपने ही बंकर में आत्महत्या कर ली थी। उसके बंकर का नाम था फ्यूहरर और उसकी उपाधि का नाम भी फ्यूहरर है, एडोल्फ हिटलर की। ठीक है, और एडोल्फ हिटलर ने ही नेताजी की उपाधि सुभाष चंद्र बोस जी को दी थी। अगला प्रश्न है, विरोधाभासों का मिश्रण निम्न में से किस व्यक्ति को कहा जाता है? विरोधाभासों का मिश्रण मोहम्मद बिन तुगलक को कहा जाता है। आंसर होगा ए नंबर। और अंकल हो, ठीक है, अंकल हो किसे कहा जाता है? तो ये अंकल हो की जो उपाधि है, एक खिलाड़ी का नाम है हो ची मिन्ह। हो ची मिन्ह को अंकल हो के नाम से जाना जाता है। खेलकूद पढ़ेंगे तो आपको इनका नाम मिलेगा।
भारत का पहला प्रोटीन दिवस कब मनाया गया है? पहला प्रोटीन दिवस स्टार्ट हुआ है। करंट अफेयर का प्रश्न है कि भारत में पहला प्रोटीन दिवस कब मनाया गया है? ये 27 फरवरी को पहला प्रोटीन दिवस मनाया। 28 फरवरी को सीवी रमन के खोज के प्रभाव में विज्ञान दिवस भी मनाया गया। किसे मिस दिवा यूनिवर्स 2020 का ताज प्रदान किया गया है? किसे प्रदान किया गया है ताज मिस दिवा यूनिवर्स 2020 का? तो ये एडिलिना कैस्टेलिनो को मिला है। एडलिन कैस्टेलिनो को ये ताज 2020 का दिया गया है। 8 प्रश्नों की श्रृंखला यहाँ से बाकी है, आप लोग बने रहें। वीडियो की लिंक को शेयर करें और ये बताना है आप लोगों को क्लास के अंत में कि आपने कितने क्वेश्चन जो है सही किए हैं। किस राज्य में थाई मांगुर मछली के खेती पर प्रतिबंध जो है लगाया गया है? मांगुर मछली की एक प्रजाति है, तो थाई मांगुर उसकी भी एक उप प्रजाति है, ठीक है। रोहुआ होती है, बाम, कतला, मृगजल, लांची, टिंगरा, सौर, ये सारी मछली की प्रजातियां हैं और इनमें से जो थाई मांगुर मछली की प्रजाति है वो महाराष्ट्र सरकार ने वहां पर इस मछली को पकड़ने पर रोक लगा रखी है। ह्यूमन कंप्यूटर के नाम से प्रसिद्ध नासा की प्रसिद्ध गणितज्ञ का क्या नाम है जिनका 101 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? नासा जो कि अमेरिका की सबसे, विश्व की सबसे बड़ी और अमेरिका की प्रमुख एजेंसी है, अंतरिक्ष एजेंसी है, उसकी प्रमुख गणितज्ञ का नाम क्या है? तो इनका नाम है Katherine Johnson. C number option में हमें करेक्ट आंसर मिल गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के किस खिलाड़ी ने क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो उस खिलाड़ी का नाम है, मैच फिक्सिंग में उनका नाम था और काफ़ी दिनों से उनके ऊपर क्या लगा हुआ था, तो प्रतिबंध लगा हुआ था, उनका करियर भी उसी में डूबा है, तो वो थे एस श्रीसंत। राइट आंसर होगा हमारा बी नंबर। बढ़ेंगे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और विजयनगर किस राज्य का 31वां जिला बनेगा? विजयनगर किस राज्य का 31वां जिला बनेगा? तो वैसे तो विजयनगर कहाँ था, तो हम्पी अभिलेख कर्नाटक, विजयनगर कर्नाटक में है, तो कर्नाटक का ही 31वां जिला विजयनगर को बनाया जाएगा। हरिहर और बुक्का ने विजयनगर की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज कौन है? अजहर अली, जसप्रीत बुमराह, स्टुअर्ट ब्रॉड या जेम्स एंडरसन? तो जेम्स एंडरसन सबसे तीव्र गति से 600 विकेट लेने वाले टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं। कौन सा बैंक किसानों की साख का आकलन करने के लिए उपग्रह डेटा का उपयोग करेगा? ध्यान रखना, कौन सा बैंक जो है सैटेलाइट से देख लेगा कि किसान की ज़मीन है भी या नहीं है, और है तो उसमें किस प्रकार की फसल वो बो रहा है। सारी जानकारी पटवारी जो है कभी गलत लिख देता है या गलत डॉक्यूमेंट से वो कर्ज ना ले ले किसान, तो इस प्रकार की जानकारी के लिए इतनी टेक्नोलॉजी का यूज करेगा कि सैटेलाइट के माध्यम से नज़र रखेगा कि इस किसान के पास कितनी भूमि है, कौन सी फसल बोई है, और इस टेक्नोलॉजी का यूज करेगा ICICI bank. अगला प्रश्न है, किस देश में नाबालिगों को सजा ए मौत को समाप्त कर दिया गया है? किस देश में नाबालिगों को, जो नाबालिग होते हैं 18 साल से कम उम्र के बच्चे होते हैं, कहीं कहीं जगह पे इनकी उम्र जो है 20 है, कई जगह पे इनकी उम्र 16 है, 17 है, तो नाबालिग समझ लीजिए कि कम उम्र के लोगों को या बच्चों को सजा, मौत की सजा नहीं सुनाई जाएगी। ये किसने बोला? ये सऊदी अरब के द्वारा बोला गया है। सऊदी अरब का कानून सबसे कठोर कानून कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस आईआईटी के छात्रों ने कम लागत वाले वेंटिलेटर रुद्रहार का निर्माण किया है? तो ये आईआईटी मंडी जो है, हिमाचल प्रदेश का आईआईटी मंडी है, वहां पर जो कम लागत का वेंटिलेटर जिसका नाम है रुद्रदार, ठीक है, रूहदार, सॉरी रूहदार जो है कोरोना काल में वहां के आईआईटी के छात्रों ने बनाया था, ठीक है। सॉरी यहाँ पे जी हाँ, वेंटिलेटर जो है ये आपका आईआईटी वाले बॉम्बे ने बनाया था, बिल्कुल करेक्ट है आपका बॉम्बे वाला। और ये जो IIT high speed magnetic RAM जो विकसित की थी वो की थी आपके आईआईटी मंडीदीप ने, ठीक है, जो कि कहाँ है, मंडीदीप नहीं सॉरी मंडी, मंडीदीप तो आपका रायसेन में है, मंडी हिमाचल प्रदेश का मंडी जिला जो है वहाँ आईआईटी मौजूद है। वहाँ के छात्रों ने क्या किया था, वहाँ के छात्रों ने हाई स्पीड मैग्नेटिक रैम जो है विकसित की थी। तो ये हमारी आज की क्लास के प्रश्न थे, और प्रश्न आपको कैसे लगे हैं कमेंट करके हमें बताइएगा। आपने कितना स्कोर किया है ये भी हम आपका चेक कर रहे हैं। सर के चक्कर में कंफ्यूज हो गया। पंकज पंडित जी कंफ्यूज नहीं होना है आपको। जो रूहदार वेंटिलेटर बनाया था कम लागत का, वो आईआईटी बॉम्बे के छात्रों ने बनाया था, और हाई स्पीड मैग्नेटिक रैम का निर्माण आईआईटी मंडी ने किया था, ठीक है। क्लास कैसी लगी वो कमेंट करके बताना है। जब क्लास अपलोड हो जाए तब आपको कमेंट करके बताना है क्लास आपको कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे थे। आपको यदि कोई कंफ्यूजन है तो आप वहां पर हमें बता सकते हैं कि आपको क्या कंफ्यूजन है। 100 में से 100 प्रश्न सही हैं टीचिंग टिप्स के। Rajni Rajawat excellent, thank you, good.
चलिए, जितने लोग देख रहे हैं वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और बताएं कि आपको क्लास कैसी लगी। पंकज पंडित के 94 हैं, वेरी गुड, एक आपका स्किप हो गया था। टीचिंग टिप्स के 100 हैं। संध्या 70 प्रश्न हैं, थोड़ा सी और मेहनत करें संध्या जी। तेजपाल के 86 नंबर हैं, तेजपाल सिंह 86 नंबर हैं, 98 हैं मनीषा उइके के और 100 में 100 टीचिंग टिप्स और तेजपाल जी। चलिए, तो बहुत अच्छे नंबर हैं आप लोगों के, सभी लोगों के नंबर अच्छे हैं और जिनके नंबर थोड़े से कम आए हैं वो लोग थोड़ी सी और एक्स्ट्रा मेहनत करें, ज़्यादा मेहनत करें ताकि आप लोग इस बार MPPSC clear कर पाएँ। हमारी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ में हैं। वीडियो अपलोड हो जाए तब आप लोग हमें जानकारी दे सकते हैं और किसी भी प्रकार का प्रश्न वहां पे आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पे कोर्स की जानकारी आपको पता है, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है तो 499 में कर सकते हैं। रिवीजन के लिए 7500 MCQs हैं और ये हमारे इंग्लिश मीडियम का नोट्स है 1399 में, हिंदी मीडियम का नोट्स है 1299 में। फुल तैयारी आपकी हो जाएगी। तो क्लास कैसी लगी आपको, क्लास कैसी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।